15 फरवरी 2023 ये वो तारीख है जब तुम्हारे बोर्ड एग्जाम शुरू होने वाले हैं, और 15 अगस्त 2022 ये वो तारीख थी जब मैंने तुम्हारी जर्नी शुरू करवा दी थी G O A T GOAT की, यानी ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल टीचर्स की। ये G O A T तुम बहुत आने वाले टाइम में सुनने वाले हो, और उसका सिंपल रीजन भी है यार, मतलब ये जर्नी अपन कैसे करने वाले हैं, जहां पे तुम और मैं बैठ के उन टीचर्स से पढ़ेंगे जिनसे तुम इमोशनल कनेक्ट रख सको। बारहवीं वो कक्षा नहीं होती है जहां तुम अपने लाइफ डिसीजंस ले लो, बल्कि दूसरों को देख के इंस्पायर होना शुरू करो कि तुम लाइफ में क्या करना चाहते हो। आगे टेंशन्स बढ़ेंगी, समझ रहे हो तुम इस बात को। और इसलिए मैं ऐसे टीचर्स को इंट्रोड्यूस करना चाहता हूं जो तुम्हें हर चीज को लेकर इंस्पायर कर सके। जैसे आज जिस फैकल्टी को मैं इंट्रोड्यूस करूंगा, यानी सजल को, ये वो बंदा है जिसने बचपन से वो सक्सेस देखी हुई है, फिर भी आज वो रिस्क लेने को तैयार है बिकॉज उसको लाइफ में कुछ बहुत ही बड़ा करना है। तो सजल वो बंदा है जिसने बचपन से टेबल टेनिस खेला है और नेशनल लेवल पे खेला है और बहुत सारे अवार्ड्स जीते हैं। उसके बाद वो ट्वेल्थ में पढ़ाई को लेके सीरियस हुआ, अच्छी खासी स्कोरिंग की, और उसके बाद उसने दिल्ली यूनिवर्सिटी क्रैक कर लिया, शहीद भगत सिंह में उसने पढ़ना चालू कर दिया। कॉलेज फर्स्ट ईयर हुआ, एंड देन उसने जब मेरे से बात की, उसने कंप्लीटली हंड्रेड परसेंट ये सोच लिया कि उसे ड्रॉप आउट करना है और अब उसे टीचिंग में करना है, बिकॉज वो अपना उससे पहले यूट्यूब चैनल रन करना शुरू कर चुका था। पिछले दो साल से वो टीचिंग कर रहा था और कोशिश कर रहा था कि यार टीचिंग में मैं कुछ नया कर सकूं, बिकॉज मेरे को इंटरेस्ट आता है एंड मैं चाहता हूं कि ऐसे लोगों को वो प्लेटफॉर्म मिले। और बात यहीं खत्म नहीं होती है मेरे भाइयों, मैं एक और चीज तुम्हें बता देता हूं जो शायद तुम्हें पता नहीं होगी कि बहुत सारी शायद डिफिकल्टीज तुम फेस करते होगे। यू डोंट हैव नोट्स, सिर्फ तुम्हारे पास यहाँ पे, अ, पीपीटीज होती हैं जो देखकर तुम्हें लगता है कि यार क्या इन्हीं से पढ़ना पड़ेगा। You don't have hand written notes. उसके बाद तुम्हारे पास वर्कशीट्स नहीं होती है, टेस्ट प्रेप नहीं होते हैं। क्यों? क्योंकि एक ही टीचर एक यूट्यूब चैनल पे सारे सब्जेक्ट्स पढ़ाता है। जो गलती भाई मैं बोल रहा हूं पर्सनली मैंने भी की है। अब तुम्हें यह पता चलेगा कि ये जो G O A T GOAT है ये किस लेवल पे है, ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल टीचर्स, ये कैसे वो फैसिलिटेटर बने, बिकॉज मैं ये उन लोगों को उस लेवल पे लेकर आ रहा हूं जहां पे they will be teaching each and every subject differently. यानी अगर सजल आईडी पढ़ा रहा है तो मैक्रो इकोनॉमिक्स अजय सर पढ़ाने वाले हैं। तो चलो ठीक है, अजय सर की बात बाद में, उनको मैं बाद में इंट्रोड्यूस करूंगा। पहले मैं बुलाना चाहूंगा सजल को, जो आज तुम्हें आईडी कैसे पढ़ना है उसके बारे में बताएगा। सजल कम ऑन। पहली चीज तो congratulation sir, And मैं चाहूंगा मैं तुम्हें हैंड ओवर करूं एंड तुम उसके बाद पूरा समझाओ डिटेल में how they are going to study IED and कैसे उनकी प्रिपरेशन होगी।
Thank you sir. Sure sir. Okay.
चलेगा?
बिल्कुल सर।
चलेगा?
बिल्कुल सर।
चलो तो देखो भाई, आज अपन आईडी से शुरू कर रहे हैं, धीरे धीरे तुम्हारे पास और वीडियोस आना चालू होंगे, धीरे धीरे कंटेंट और बढ़ना चालू होगा एंड अपन पूरे साल साथ में मिलकर पढ़ाई करेंगे।
कहते तू होता कौन है कहने वाला, कहते कौन बातें तेरी सुनने वाला, मुझको ना लेना देना इससे जितने नकली बैठे घर पे सबको एक साथ किया डिसमिस, किया डिसमिस, सबको एक साथ किया डिसमिस।
सबको एक साथ किया।
तो ऑलरेडी सारा इंट्रोडक्शन हो ही चुका है, तो अब हम बात कर लेते हैं कि इस वीडियो को बनाने का बेसिक पर्पस क्या था। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं इंडियन economics के सिलेबस के बारे में 2023 बोर्ड्स का जो है। फर्स्ट ऑफ ऑल यार हम लोग इसमें देखने वाले हैं कि क्या-क्या हमारे चैप्टर्स हैं एंड वो कितने मार्क्स को कंस्टिट्यूट करते हैं, सो that हम आइडिया लगा सकें कि किस तरीके से हम लोग चैप्टर पढ़ने वाले हैं। मुझे पता है इस टाइम पे आपका सबसे मेजर डाउट एक जो रहेगा वो ये रहेगा कि भैया हमारे प्री बोर्ड्स आ रहे हैं, भैया हमारे यूनिट टेस्ट आ रहे हैं एंड हमने अभी पढ़ना स्टार्ट नहीं करा है। तो उसके लिए यार हमने सीरीज ही कुछ इस तरीके से लॉन्च करी है कि आपका जो नवंबर से पहले पूरा सिलेबस क्या होगा कंप्लीट हो जाएगा, तो उसकी टेंशन आपको बिल्कुल लेने की जरूरत नहीं है। सेकेंडली, अगर आपको पता है कि यार आपका एक हफ्ते बाद प्री बोर्ड है तो इस तरीके से प्रिपरेशन करो कि आपने ऑलरेडी अभी जितना पढ़ रखा है उसको प्रॉपरली अटेम्प्ट करके जाओ और वो जितने मार्क्स कंस्टिट्यूट कर रहा है पेपर में और उसको अच्छे से कंप्लीट करो और उसमें फुल मार्क्स स्कोर करने का ट्राई करो। फॉर एग्जाम्पल यार आपने सपोज कर लो चार चैप्टर पढ़े हैं और वो चार चैप्टर जो पेपर में आ रहे हैं वो बीस मार्क्स को कंस्टिट्यूट कर रहे हैं, तो आप ऐसे अटेम्प्ट करो पेपर को कि भैया वो मेरे 20 मार्क्स में से एक भी मार्क्स नहीं कटना चाहिए। वो होता है एक्चुअल प्री बोर्ड का जो रिप्रेजेंटेशन या परफॉर्मेंस जज करने का तरीका। अब बात आती है कि भैया मेजर चार डाउट्स मैंने यहाँ पे लिखे हैं सो that हमें आइडिया लग सके कि किस तरीके से हम लोग अप्रोच करने वाले हैं। और इसमें हम लोग लास्ट में इसका सिलेबस भी डिस्कस करेंगे, जो जो चैप्टर्स हैं उनका एक ओवरव्यू लेंगे कि क्या-क्या उनके अंदर है, मतलब डीप में नहीं जाएंगे, बस ऊपर से एक ओवरव्यू लेने वाले हैं। तो मेजर डाउट जो है सबसे पहला है नोट्स। भैया हमने समझ तो सब लिया बट हमें नोट्स चाहिए, हमें देखना है कि एग्जैक्टली हम कैसे पेपर में लिख के आए सो that हमें एक आइडिया लग सके एंड हमारे मार्क्स अच्छे आ सके। तो उसके लिए क्या करा है, मैंने खुद हैंड रिटन नोट्स बनाए हैं सो that आपको ये पता चल सके कि हमें कैसे लिखना है एक प्रिसाइज कंटेंट के रूप में। और वो नोट्स की जो लिंक होगी वो लेक्चर के साथ ही डिस्क्रिप्शन में दे दी जाएगी, वहां से आप चेकआउट कर लेना। दूसरी चीज ये है कि जो मैं आपको पीडीएफ से पढ़ाऊंगा वो मैं कुछ इस तरीके से पढ़ाऊंगा कि आपकी अंडरस्टैंडिंग बेटर हो सके, यानी नोट्स की जो पीडीएफ जो जिस लेक्चर से हम पढ़ेंगे वीडियोस में वो मैंने कुछ इस तरीके से फ्रेम करी है ताकि आपको काफी ईजी हो एंड साथ में डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन भी यहाँ पे करा गया है, तो वो आपको बहुत बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए हेल्प करेगा। तो कुछ इस तरीके से मैंने नोट्स बनाए हैं। सेकेंड डाउट की हम बात कर लेते हैं, वो है स्पीड रन। भैया ये स्पीड रन क्या है? देखो उस बच्चे का क्या जिसका परसों प्री बोर्ड है, उस बच्चे का क्या जिसका कल क्लास टेस्ट है, तो उसके लिए हमने क्या करा है, जब हम एक डिटेल्ड लेक्चर इसका अपलोड करेंगे उसी के साथ थोड़ी देर बाद या रात को हम लोग क्या करेंगे, एक स्पीड रन अपलोड करेंगे जिसमें वही चैप्टर हम एक समरी के रूप में पंद्रह मिनट में निपटा देंगे। फॉर एग्जाम्पल यार हमने चैप्टर नंबर वन पढ़ा Indian economy on the eve of independence, तो उसी के बाद मैं क्या करूंगा, एक स्पीड रन अपलोड कर दूंगा। अगर वो 50 मिनट का चैप्टर कंप्लीट हुआ है तो उसी को मैं 10 से 15 मिनट में कंप्लीट कर दूंगा एक समरी के रूप में, सो that हमारा पेपर का एक अच्छा खासा रिवीजन हो सके। तो वो स्पीड रन में हम लोग करने वाले हैं for the purpose of revision and for the purpose of overview, ठीक है।
थर्ड चीज आती है डेटास। देखो जब बच्चे indian economics स्टार्ट करते हैं तो उनका एक बहुत मेजर डाउट ये रहता है कि भैया इसमें तो बहुत सारे डेटाज है, वो कैसे हम लर्न करेंगे। इतने एग्रीकल्चर सेक्टर में इतने परसेंटेज के शेयर दे रखे होते हैं, वहां पे इतना परसेंटेज दे रखा होता है, कहीं पे कुछ डेट्स दे रखी होती हैं, कहीं पे कहीं फुल फॉर्म्स दे रखी होती हैं, तो हम बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं। So what I have done is कि जो भी लेक्चर में जो भी चैप्टर हम पढ़ रहे हैं उसके जितने भी इंपॉर्टेंट डेटाज होंगे उसको मैं लास्ट स्लाइड में कवर कर लूंगा एंड आपको उससे ना ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत है ना उससे कम पढ़ने की ज़रूरत है। तो जो भी वहां पे डेटाज या फुल फॉर्म्स मैंने दे रखी हैं उसको आप कर लेना, तो उस चैप्टर के जितने भी डेटाज हैं वो आपके वहां पे कंप्लीट हो जाएंगे, राइट। फोर्थ आता है प्रेजेंटेशन। देखो indian economics development में हम लोग ये भी देखेंगे कि प्रेजेंटेशन हमें कैसे करना है। अभी हम चैप्टर्स को देखने वाले हैं, क्या क्या ओवरव्यू है, क्या क्या नेम्स है चैप्टर के और क्या क्या उसके अंदर आता है। तो प्रेजेंटेशन की अगर मैं बात करूं, लोग बोलते हैं, बच्चे बोलते हैं कि भैया हमें आता तो सब था, हम करके भी सब आए, लेकिन हमारे नंबर नहीं आए, हमें पांच मार्क्स के क्वेश्चन में मात्र चार नंबर मिले। वो कहीं ना कहीं उसका एक रीजन होता है प्रेजेंटेशन। क्या पता आपने इस तरीके से प्रेजेंट नहीं करा कि जो एग्जामिनर है उसने आपको मार्क्स नहीं दिए, भले ही शायद आपने पूरा सही लिखा हो बट फिर भी उसने मार्क्स नहीं दिए। तो इसमें मैं क्या करूंगा, मैंने कुछ अपनी पीडीएफ्स अपलोड कर रखी हैं, जो मेरे प्री बोर्ड्स की कॉपीज थी उसकी मैंने पीडीएफ अपलोड कर रखी है। तो हम ये भी डिस्कस करेंगे बाद में कि भैया हमें कैसे पेपर अटेम्प्ट करना है एंड कैसे प्रेजेंटेशन करना है। फॉर एग्जाम्पल यार अगर हमें ग्राफ बनाना है तो हम कैसे बनाएंगे, एक प्रॉपर डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन के साथ। हमें कुछ चार्ट बनाना है वो हम कैसे बनाएंगे। सेकेंडली हमें कितनी स्पेसिंग रखनी है इसके बीच में। ये सब चीजें बहुत छोटी लगती हैं बट ये बहुत ज्यादा मैटर करती हैं इन द पर्सपेक्टिव कि आपको एक अच्छे मार्क्स चाहिए। उसके बाद यार अगर हमें पे बहुत सारे प्रॉब्लम से फीचर्स दी गई हैं तो हम उसको ऐसे ना लिख के कि भैया एक एक पॉइंट करके हम एक क्लाउड मैनर में बना सकते हैं और एक एक करके उसको रिप्रेजेंट करके काफी आसान कर सकते हैं अपने काम को और काफी आसान कर सकते हैं जो एग्जामिनर चेक कर रहा है उसके काम को। और इस वजह से क्या होगा, वो हमको ज्यादा ज्यादा नंबर देगा और हमें जो डिजायर्ड स्कोर हमें अचीव करना है वो हम कर लेंगे। So this is just an overview, right. तो ये चौथा टॉपिक हमारा जो था प्रेजेंटेशन, वो भी हमने डिस्कस कर लिया। अभी हम सब जब हमारे बोर्ड्स आएंगे तो पूरी स्ट्रेटजीज की वीडियोस में लाऊंगा कि कैसे कैसे आप क्या क्या कर सकते हो, क्वेश्चन आंसर्स की, सब कुछ इस चैनल में हम लोग डिस्कस कर लेंगे। तो आप बस कनेक्टेड रहना साथ में, और कोई भी डाउट आता है तो कमेंट कर देना, मैं पर्सनली बैठ के सारे रिप्लाई करूंगा, there is no problem in it, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं जो हमारी मेजर चीज है कि हमारे जितने चैप्टर्स है वो तो बता दो उसमें क्या क्या है। तो समझते हैं। सबसे पहले ना ये देखना कि जो हमारी indian economics है, मैं यहाँ पे पेज को ऐड कर लेता हूं, जस्ट अ सेकेंड। देखो हमारी जो indian economics है वो कुछ इस तरीके से डिवाइडेड है, समझना बात को। हम लोग पहले पढ़ेंगे कि हमारी कंट्री की सिचुएशन 1947 से पहले क्या थी, जब ब्रिटिशर्स ने हम पे कब्जा करके रखा था। उनने हमारे इंडस्ट्रियल सेक्टर को, उनने हमारे एग्रीकल्चर सेक्टर को और ट्रेड सेक्टर को किस किस तरीके से एक्सप्लॉइट करा और हमारी इकोनॉमी को एकदम खराब कर दिया। तो हम पहले ये देखेंगे कि 1947 से पहले हमारी कंट्री की क्या सिचुएशन थी। उसके बाद हम लोग देखेंगे 1950 से लेके 1990 तक हमारी कंट्री में क्या पॉलिसीज लॉन्च करी गई थी। देखो 1947 पे हमको आज़ादी मिल गई और हमारी इकोनॉमी एक बिल्कुल गिरी हुई इकोनॉमी थी। तो हमने 1950 से लेके 1990 तक क्या क्या पॉलिसीज लॉन्च करी सो that जो हमारी गिरी हुई इकोनॉमी है उसको हम वापस उठा सकें। यानी हमारे एग्रीकल्चर सेक्टर में हम रिफॉर्म्स लाए, हम इंडस्ट्रियल सेक्टर में रिफॉर्म्स लाए, हम लोग ट्रेड सेक्टर में रिफॉर्म्स लाए। एग्रीकल्चर सेक्टर में यार एक बहुत फेमस आपने सुना होगा, वो लाया गया था ग्रीन रिवॉल्यूशन, अगर आपने सुना हो वो भी इसमें है। तो ये सब छोटी छोटी पॉलिसीज लाई गई थी जिस वजह से हमने जो हमारी गिरी हुई इकोनॉमी थी उसको वापस ऊपर उठाया। तो इसमें हम पढ़ेंगे कि 1950 से लेके 1990 तक हमने क्या-क्या पॉलिसीज लॉन्च करी, क्या-क्या रिफॉर्म्स लॉन्च करे ताकि जो हमारी गिरी हुई इकोनॉमी है उसको हम वापस ऊपर उठा सकें। उसके बाद हम लोग देखेंगे 1991 में एक पॉलिसी लॉन्च हुई थी, न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी। आपको सुना सुना लग रहा होगा, पहले पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा तो भी कोई बात नहीं। इसके अंदर क्या हुआ था, एलपीजी लाई गई थी, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन। ठीक है, वो हम डिटेल में डिस्कशन करेंगे उसका चैप्टर वाइज। तो इसमें हम लोग ये देखेंगे कि भैया उसके क्या नेगेटिव इफेक्ट्स रहे, क्या उसके पॉजिटिव इफेक्ट्स रहे, तो वो हम इसमें देखेंगे 1991 में जो न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी लाई गई थी। उसके बाद हम लोग देखेंगे कि भैया 1991 के बाद करंटली हमारे क्या चैलेंजेस इकोनॉमी फेस कर रही है, जैसे कि अनएम्प्लॉयमेंट हो गया, जैसे कि आपका ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन, कि जैसे हमारे ह्यूमन कैपिटल मतलब क्या होता है भैया, ह्यूमन कैपिटल हमारी कंट्री के जितने भी स्किल और एक्सपर्टीज लोग होते हैं उनको हम बोलते हैं human capital. For example doctors हो गए, फॉर एग्जांपल आपके टीचर्स हो गए, फॉर एग्जांपल आपके एस्ट्रोनॉट्स हो गए, ये सब किसी भी कंट्री के ह्यूमन कैपिटल होते हैं बिकॉज इनके पास एक स्किल होती है। तो कुछ करंट चैलेंजेस हमने बताया, unemployment, human capital formation, poverty जो चल रही है, जो चैप्टर ऑलरेडी हमारी सिलेबस से हट चुका है, बट मैं बता रहा हूँ एक जनरल सेंस में कि ये कुछ करंट चैलेंजेस हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। एंड ट्रस्ट मी यार, indian economics बहुत बहुत ईजी है, एक सिस्टमैटिक लर्निंग में हम लोग करेंगे and you can believe me on that, आपका सिलेबस टाइम पे कंप्लीट होगा और आपका जो डिजायर्ड स्कोर है 100 ऑन 100 वो हम मिलकर अचीव करेंगे। और कोई भी डाउट आता है प्लीज कमेंट करना, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा कुछ सिलेबस डिवाइडेड है। अब हम बात कर लेते हैं सिलेबस का एक बार ओवरव्यू ले लेते हैं चैप्टर वाइज, थोड़ी थोड़ी चीजें देखते हैं, डिटेल में नहीं जा रहे हैं, बस एक ओवरव्यू लेने वाले हैं सो दैट हमें आइडिया लग सके। पहला चैप्टर है Indian economy on the eve of independence. देखो इस चैप्टर में हम लोग ये पढ़ने वाले हैं जब हम ब्रिटिश रूल के अंदर थे तो उन्होंने हमें किस तरीके से एक्सप्लॉइट करा, हमारे इंडस्ट्रियल सेक्टर को, हमारे एग्रीकल्चर सेक्टर को और हमारे ट्रेड सेक्टर को और हमारी इकोनॉमी को पूरी तरीके से कितना नुकसान पहुंचाया। तो इसमें हम लोग यही देखने वाले हैं। सेकेंड चैप्टर है इंडियन इकोनॉमी 1950 टू 1990। ऑलरेडी मैंने बताया जब इंडिपेंडेंस जब हमको मिली 1947 पे तो हमारी इकोनॉमी एकदम गिर चुकी थी। तो हमने क्या पॉलिसीज लॉन्च करी 1950 से लेके 1990 के बीच में एग्रीकल्चर सेक्टर में, इंडस्ट्रियल सेक्टर में और ट्रेड सेक्टर में, ताकि वो गिरी हुई इकोनॉमी को हम वापस ऊपर उठा सकें। तो जो जो चीजें हमने यहाँ पे करी वो हम इस सेकंड चैप्टर में पढ़ने वाले हैं।
थर्ड चैप्टर है न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी एलपीजी, यानी बताया था 1991 में लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन लॉन्च करा गया था। तो उसमें हम लोग यही देखने वाले हैं कि भैया क्या इसके फायदे रहे, क्या इसके नुकसान रहे, क्या क्या ये जो लिबरलाइजेशन हुआ इसके क्या फीचर्स थे, इसके क्या फायदे थे, इसके क्या नुकसान थे। तो पर्टिकुलरली हम इस चैप्टर में ये चीज पढ़ेंगे। फोर्थ है पॉवर्टी, जो हमारे सिलेबस से ऑलरेडी हट चुका है, तो इसको हमें पढ़ने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। फिफ्थ हमारे पास है ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन। ऑलरेडी मैंने बताया ह्यूमन कैपिटल होती है किसी भी कंट्री की स्किल और एक्सपर्टीज। जैसे कि मैंने बताया हमारे कंट्री में जितने भी डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं, एस्ट्रोनॉट्स हैं, साइंटिस्ट हैं, ये सब क्या है हमारी कंट्री की ह्यूमन कैपिटल, मींस इनके पास एक स्किल है, राइट। तो हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं कि कैसे ह्यूमन कैपिटल फॉर्मुलेट होती है, एजुकेशन क्या उसमें इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, तो ये सब चीजें हम लोग इस चैप्टर में कवर अप करने वाले हैं। सिक्स चैप्टर है रूरल डेवलपमेंट। यानी आपको पता है यार हमारे इंडिया में काफी सारे गांव इलाके भी हैं, उनके डेवलपमेंट के बारे में भी सोचना बहुत ज्यादा जरूरी बन जाता है। तो इस चैप्टर में हम लोग यही पढ़ने वाले हैं रूरल डेवलपमेंट से रिलेटेड कुछ टॉपिक्स। एंड सेकेंडली हम ये भी देखेंगे कि भैया अब रूरल एरियाज में क्या होता है, ज्यादातर लोग फार्म में इन्वॉल्व होते हैं, तो उनको लोन की जरूरत होती है। तो क्या उनसे कौन से बैंक्स होते हैं जो उनको लोन प्रोवाइड करते हैं, कितने कितने इंटरेस्ट रेट में प्रोवाइड करते हैं, तो इसमें हम लोग रूरल डेवलपमेंट में यही चीज देखने वाले हैं। उसके बाद है सेवन चैप्टर एम्प्लॉयमेंट। देखो एम्प्लॉयमेंट मतलब होता है रोजगार, और इस चैप्टर में हम बात करने वाले हैं अनएम्प्लॉयमेंट की। चैप्टर का नाम है एम्प्लॉयमेंट, बट हम बात करने वाले हैं बेरोजगारी की, क्योंकि ये करंट चैलेंजेस हमारी इकोनॉमी फेस कर रही है। इसमें हम लोग देखने वाले हैं कि कितने कितने टाइप्स के अनएम्प्लॉयमेंट होते हैं, बहुत अलग अलग टाइप्स के होते हैं। मतलब लोगों को लगता है ना कि यार एम्प्लॉयमेंट मतलब तो सिर्फ बेरोजगार है, अनएम्प्लॉयमेंट भी बहुत टाइप्स के होते हैं। जैसे कुछ होते हैं सीजन वाइज कि भैया इस सीजन में तुम अनएम्प्लॉयड हो, और बहुत अलग अलग टाइप्स के होते हैं, वो सब हम लोग डिटेल में पढ़ने वाले हैं। और गवर्नमेंट ने क्या क्या स्कीम्स इसके लिए लॉन्च करी अनएम्प्लॉयमेंट हमारी कंट्री से हटाने के लिए, ठीक है। उसके बाद जो हमारा चैप्टर है एट्थ इंफ्रास्ट्रक्चर, जो हमारे सिलेबस से ऑलरेडी हट चुका है और हमें इसे पढ़ने की ऑब्वियस सी बात है जरूरत नहीं है। उसका नाइन चैप्टर है एनवायरमेंट एंड सस्टेनेबल डेवलपमेंट। देखो ये वही चैप्टर है जो हम बचपन से पढ़ के आ रहे थे। एक आपने सुना होगा air pollution, water pollution, noise pollution, तो कहीं ना कहीं उसी का थोड़ा सा ये एक्सटेंडेड वर्जन है। बहुत ही हलवा चैप्टर है, बढ़िया करके उसको निपटाएंगे। एक टर्म यहाँ पे लिखा है सस्टेनेबल डेवलपमेंट। सस्टेनेबल डेवलपमेंट ये बोलता है कि भैया जो आपके पास आज रिसोर्सेज हैं उनको इस तरीके से यूज करो, इस तरीके से डेवलपमेंटल एक्टिविटीज में लगाओ ताकि वो आगे आने वाली जनरेशन भी उसको यूज कर सके। ऐसा ना हो कि तुम रिसोर्सेज तो यूज कर रहे हो बट वो रिसोर्सेज डिप्लीट हो गए और आने वाली जनरेशन उसको यूज ही नहीं कर पा रही है। इस तरीके का डेवलपमेंट हमको नहीं करना है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट हमको करना है। उसका लास्ट चैप्टर जो टेंथ हमारे पास आता है वो है comparative development experience of India, China and Pakistan. यानी इस चैप्टर में हम लोग क्या करने वाले हैं, हम एक जगह पे रखेंगे इंडिया को, एक जगह पे रखेंगे चाइना को और एक जगह पे रखेंगे पाकिस्तान को। फिर हम उसको कंपेयर करना चालू करेंगे in terms of GDP, in terms of mortality rate, in terms of health facilities कितनी वहाँ पे अवेलेबल है। तो कुछ एस्पेक्ट्स के बेसिस पे हम इन तीनों कंट्रीज को आपस में कंपेयर करेंगे और यहाँ पे हमारा चैप्टर पूरा कंप्लीट हो जाएगा। So this was the syllabus of Indian economics जो हमें पढ़ना है। इसमें से दो चैप्टर मैंने ऑलरेडी बता दिए जो हट चुके हैं। पहला है पॉवर्टी और दूसरा है इंफ्रास्ट्रक्चर जो हमें पढ़ने की जरूरत नहीं है। इसके मार्क्स का लोशन भी देख लेते हैं। जो स्टार्टिंग के तीन चैप्टर होने वाले हैं वो कंस्टिट्यूट करेंगे पूरे ट्वेल्व नंबर। उसके बाद जो यहाँ से लेके पॉवर्टी तो हट चुका है, तो यहाँ से लेके जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट तक चैप्टर है वो टोटल कंस्टिट्यूट करेंगे 20 नंबर्स, और जो लास्ट चैप्टर हमारा है इंडिया चाइना और पाकिस्तान वाला वो कंस्टिट्यूट करेगा आठ नंबर। तो टोटल कितना हो गया, बीस, बत्तीस, चालीस। तो indian economics हमारी पूरी चालीस नंबर के आने वाली है। अब अगले वीडियोस में हम लोग क्या करेंगे, एक एक करके चैप्टर्स को निपटाना स्टार्ट करेंगे, जल्दी जल्दी हम वीडियोस लाएंगे एंड हम अपने सिलेबस को निपटाएंगे। मैं फिर से बोल रहा हूँ, कोई भी डाउट आता है प्लीज कमेंट करना, आई विल डेफिनेटली रिप्लाई। सारे बैठ के मैं पर्सनली रिप्लाई करूंगा and it it motivates me definitely. तो यही था इस वीडियो में डिस्कस करना बेसिक पर्पस का।
कहते तू होता कौन है कहने वाला, कहते कौन बातें तेरी सुनने वाला, मुझको ना लेना देना इससे जितने नकली बैठे घर पे सबको एक साथ किया। डिसमिस किया, डिसमिस सबको एक साथ किया। डिसमिस।